Hello and welcome friends, मैं हूं आपका दोस्त मनमोहन। स्वागत है आप सभी का मेरे Youtube Channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ मैं बताने वाला हूं, ठीक है। कई सब्सक्राइबर्स की रिक्वेस्ट थी कि मैं एक ऐसा वीडियो बनाऊं जिसमें आपको जो है एक ब्लूटूथ ऐप भी बनाना सिखाऊं, एंड्रॉयड ऐप, और डेफिनेटली हमारा जो आर्डिनो है उसको एच सी जीरो फाइव का यूज़ करके कैसे उस ऐप से कंट्रोल किया जाए, ऐसा एक कोड भी बनाना सिखाऊं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आज के इस वीडियो में बिल्कुल मर्ज कर दिया है, ठीक है। अभी देखिए एक ऐसा ऐप बनाना सिखाऊंगा, बहुत ही सिंपल ऐप है, ठीक है। और ये एक आर्डिनो का कनेक्शन है जो एच सी जीरो फाइव से कनेक्टेड है, और यहाँ इस ऐप के थ्रू मैं यहाँ पर बटन दबाऊंगा, आप देखेंगे कि ये लाइट ग्लो हो गई है, ठीक है। और यहाँ रेड बटन दबाने पर ये ऑफ हो जाती है, ठीक है। तो हम ये सिंपल ऐप भी बनाना सीखेंगे और साथ में ये इसका कोड भी बनाना सीखेंगे। I hope आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा आज का ये session. Thank you very much, have a good day, love you all. Okay friends, हम एंड्रॉयड ऐप बनाने के लिए एक ऑनलाइन फैसिलिटी का यूज़ करेंगे। हम गूगल ओपन करेंगे और सर्च करेंगे M I T app inventor, ठीक है। ऐप इन्वेंटर के थ्रू मोबाइल ऐप्स बनाना मैंने पिछले कई वीडियोस में सिखाया है। पूरी वीडियो सीरीज़ है चार या पाँच वीडियोस की, जिसमें सिंपल एंड्रॉयड ऐप हम बनाना सीखे थे, ठीक है। तो M I T app inventor search करने पे आपको ये वेबसाइट मिलेगी और यहाँ पर आप क्रिएट ऐप्स के ऊपर जाएंगे। M I T app inventor का लोगो आप देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्रिएट ऐप्स नाम का जो बटन है ऑरेंज कलर का, आप इस पर टैप करेंगे और ये खुल जाएगा आपके सामने, ठीक है। तो आपको ये सबसे पहले तो लॉगिन करने का बोलेगा। तो आपका गूगल अकाउंट कोई डला हुआ है ब्राउज़र में, अच्छी बात है, नहीं डला हुआ तो डालिए, लॉगिन कीजिए अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के गूगल अकाउंट से आपको लॉगिन मिल जाएगा। इस पर आपको नया रजिस्टर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। मेरा ऑलरेडी अकाउंट है इधर, मैं इसको सेलेक्ट करूँगा, डेफिनेटली इसका पासवर्ड डालूंगा और आपको भी नहीं बताऊँगा क्या पासवर्ड डाला मैंने, क्यों बताऊँगा। चलिए, तो यहाँ पर हम पासवर्ड पुटअप करेंगे और लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद हम M I T app inventor पे साइट पे लॉगिन हो जाएंगे और लॉगिन होने के बाद ये कुछ टर्म्स एंड कंडीशन हमारे साथ में रखेगा। हमें डेफिनेटली उसे एक्सेप्ट करना है क्योंकि और कोई ऑप्शन ही नहीं है, ठीक है। तो इसको हम एग्री करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे और एक्सेप्ट करने के बाद वेलकम स्क्रीन आपको दिखाई देगा। हर बार वेलकम स्क्रीन देखना है तो ठीक है, नहीं तो कंटिन्यू दबाओ। कंटिन्यू दबाने के बाद आपको जो है कुछ ट्यूटोरियल्स मिलेंगे। कंटिन्यू बटन दबाया, ये देखिए कुछ ट्यूटोरियल्स है यहाँ पर। वैसे ये सारे ट्यूटोरियल्स हिंदी में मैंने बना रखे हैं यूट्यूब के ऊपर, जो Playlist है ना एंड्रॉयड ऐप्स की कैसे बनानी है, उसके आपको दिखाई देंगे ये सारे वीडियोस, ठीक है। चलिए यहाँ पर आप ये क्लोज बटन दबाएंगे और अब हमारा ये इंटरफेस है, इस पर हम ऐप बनाना शुरू करेंगे। देखिए सबसे पहले यहाँ पर जो ऑप्शन है स्टार्ट न्यू प्रोजेक्ट, इसमें जाएंगे। यहाँ पर हमें प्रोजेक्ट का नाम देना है, जो कोई भी नाम दे सकते हैं। अच्छा, स्पेस नहीं डाल सकते हैं ना दो वर्ड्स के बीच में, तो आपको अंडरस्कोर का यूज़ करना पड़ेगा। आप कुछ भी सिंपल इधर easy LED LED Bluetooth LED BT app कुछ भी आप लिख लीजिए और दो वर्ड्स के बीच में आप अंडरस्कोर डालेंगे या कोई स्पेशल सिंबल, ओके। और ओके बटन दबाएंगे। अभी देखिए प्रोजेक्ट आ गया, इस पर टैप करेंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से खुल के दिखाई देगा, जो कि एक ब्लैंक ऐप है। तो अब आपको यहाँ पर अलग-अलग चीज़ें डाल सकते हैं। सबसे पहले स्क्रीन देखिए, यहाँ पर स्क्रीन में अलग-अलग रेजोल्यूशन है, टैबलेट के लिए, मॉनिटर के लिए और फ़ोन के लिए। फ़ोन का रेजोल्यूशन यहाँ बहुत छोटा दिया है, टैबलेट का थोड़ा बड़ा है डेफिनेटली, और अगर मॉनिटर लेंगे तो और बड़ा मिलेगा आपको। पर हम फ़ोन के लिए बना रहे हैं इसलिए फ़ोन ही यहाँ पे चूज़ करेंगे। और छोटा स्क्रीन है पर अच्छी बात है, हमको सारी ऐप्स इसमें बना सकते हैं और स्क्रॉल हो जाएगी। बड़े फ़ोन पे छोटे फ़ोन की चलाएंगे स्क्रीन तो आसानी से चल जाएगी, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। फ्री प्लेटफॉर्म है इसलिए ठीक है, इतना एडजस्ट तो करना पड़ेगा। ओके, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में आपको दिख रहे होंगे कई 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 सारे ऑप्शंस, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है ये लेआउट के लिए, मेनली डिज़ाइनिंग के लिए ये। तो यहाँ पर आपको बस सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हमारा स्क्रीन कैसा बन रहा है वो यहाँ दिखाई दे रहा है, और यहाँ पर कंपोनेंट्स की लिस्ट आएगी। जो जो कंपोनेंट हम अपनी ऐप ऐड ऐप में ऐड कर चुके होंगे उनकी लिस्ट यहाँ दिखाई देगी, और जो कंपोनेंट लिस्ट में सेलेक्ट करेंगे उस आइटम की प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे दिखाई देगी, जिसमें उनके एट्रीब्यूट चेंज कर सकते हैं, उनका लुकआउट चेंज कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो चलते हैं सबसे पहले हम ऐप बनाने के लिए। तो जो आइटम हमें चाहिए वो लिस्ट पिकर है, उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। देखिए लिस्ट पिकर जो एक बटन के रूप में यहाँ आया है, ठीक है। इसका जो टेक्स्ट चेंज करना है तो यहाँ पर नीचे नीचे आएंगे और यहाँ पर हम लिख देंगे, जो भी टेक्स्ट हम लिखना चाहते हैं वो टेक्स्ट यहाँ लिख देंगे, तो वो नाम यहाँ पर रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं सिंपल।
ठीक है, इसमें कुछ भी चेंजेस जो करना चाहे आप कर सकते हैं। नीचे तक स्क्रॉल कर रहे हैं, देखिए कई सारी चीज़ें हैं, ठीक है। आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं, इसका टाइटल चेंज कर सकते हैं, करेंगे अभी बिल्कुल, देखिए आप। तो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, लिस्ट पिकर सेलेक्ट किया और यहाँ पर जो आपको प्रॉपर्टीज़ दिखाई दे रही है लिस्ट पिकर की है। अब हम यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो यहाँ नाम चेंज करते हैं। यहाँ पे हम लिखते हैं ब्लूटूथ या कनेक्ट लिख लेते हैं, चलो ठीक है। तो अब ये कनेक्ट यहाँ लिख दिया है और दे, दे देखिए यहाँ पर कनेक्ट लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। अब इसको हम चाहते हैं कि इस बटन को या ये लिस्ट जो खोलें उसमें हम कलर चेंज कर दें, तो यहाँ पे हम क्लिक करके कलर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और चलिए ये मैं यहाँ पे ब्लू लेता हूँ, डार्क ब्लू, ठीक है। तो डार्क ब्लू यहाँ बटन का कलर नहीं है, इस बटन पर क्लिक करने पे जो लिस्ट खुलेगी ना उसका कलर चेंज हुआ है। बटन का कलर भी चेंज कर सकते हैं, बहुत ही ईजी है, ठीक है, बताऊंगा आपको आगे। चलिए तो फ़िलहाल हमने एक बटन ले लिया है, ये सॉरी लिस्ट पिकर ले लिया है ना, बटन तो अब लेंगे हम। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ थोड़ा नीचे आते हैं, यहाँ लेआउट दिख रहा है, ठीक है। पहले हम बटन ले लेते हैं, बाद में लेआउट पर जाएंगे। बटन को यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो यहाँ पर एक बटन आ गया। आपको देखिए कंपोनेंट्स में देखिए एक एंट्री और ऐड हुई है, बटन वन। ओके, इस बटन वन पे जो टेक्स्ट है वो चेंज करना हो तो हम यहाँ लिख देते हैं ऑन, ठीक है, ये ऑन का बटन है। और एक और बटन हम यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। अब ये ऑन का हो गया तो डेफिनेटली दूसरा बटन हमें ऑफ़ का करना है, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ऑफ़, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कंपोनेंट्स के अंदर तीन आइटम अभी तक हो चुके हैं, लिस्ट पिकर, बटन वन और बटन टू। जैसे हम जो बटन सेलेक्ट करते हैं यहाँ पे कंपोनेंट्स में वो आइटम सेलेक्ट हो जाता है और प्रॉपर्टीज़ में केवल उसकी प्रॉपर्टीज़ आने लगती है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर इसका नाम वाम हाइट वाइट कुछ चेंज करना हो तो हाइट हम इसका कर देते हैं, चलिए हंड्रेड कर लेते हैं, तो ये हंड्रेड पिक्सल जितना बड़ा हो गया, ठीक है। यहाँ पे विड्थ भी अगर हंड्रेड पिक्सल बढ़ानी है तो हंड्रेड पिक्सल बढ़ा दिया, ठीक है। जितना पिक्सल वहाँ सेलेक्ट करेंगे लेंथ हाइट उतना बढ़ता जाएगा। और ऑफ वाला जो बटन है उसमें भी सेम कर देते हैं, हंड्रेड बाय हंड्रेड, यहाँ पे किया विड्थ में वन डबल ज़ीरो, ओके। तो यहाँ पर हमारे बटन्स अच्छे बड़े हो गए हैं। अब हम चाहते हैं कि सब सेंटर में आ जाए तो वो भी कर सकते हैं। सेटिंग्स, कई सारी सेटिंग्स है इसमें कर सकते हैं। हमारा आज का मेन जो है टारगेट इसकी प्रोग्रामिंग के ऊपर रहेगा, इसलिए हम इसका जो डेकोरेशन है उस पर इतना ध्यान नहीं देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए लेआउट में जाएंगे, लेआउट में जाके आप ये देखिए वर्टिकल अरेंजमेंट लेंगे, क्योंकि हमें एक के नीचे एक बटन चाहिए ना, तो वर्टिकल अरेंजमेंट लिया। अब सारी चीज़ें जो है इसके अंदर ड्रॉप कर देंगे। देखिए ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ मैं, बड़ी सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे इस अरेंजमेंट के अंदर, ठीक है। अब ये जो पूरा अरेंजमेंट है इसको हम लेफ़्ट साइड सेंटर कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोनों जगह से हम ये सेंटर चूज़ कर लेते हैं तो ये सेंटर में हो जाएगा, ओके। अभी ये नहीं दिख रहा है सेंटर में, रुकिए अभी ले आएंगे। हमने सेलेक्ट क्या किया था, हमने स्क्रीन सेलेक्ट कर रखी थी, सॉरी। तो हम यहाँ पे जैसे वर्टिकल अरेंजमेंट को सेलेक्ट करेंगे और फिर इस पे सेंटर पे जाके टैप करेंगे तो सब कुछ सेंटर में आसानी से हो जाएगा। और यहाँ पर आप देखेंगे सभी सेंटर में आ चुके हैं। और अब हम क्या करेंगे, हम्म, लगभग यहाँ पे तीन ही बटन हमें चाहिए थे तो आ चुके हैं। अगर हम चाहें इन बटन्स के बीच में थोड़ा और स्पेस, तो यहाँ पर हम वापस हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट डाल सकते हैं। चलिए एक और चीज़ हमें चाहिए कि Bluetooth client, ठीक है, कनेक्टिविटी में मिलेगा, इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेते हैं, ठीक है। तो एक बार आप कंपोनेंट्स में देखिए क्या क्या आइटम्स हमने लिए हैं। हमने लिया है Bluetooth client, button two, button one और लिस्ट पिकर, ठीक है। वर्टिकल अरेंजमेंट केवल शो के लिए था, वो नहीं भी लेते तो भी ये ऐप काम करता, ओके। तो यहाँ पर ये तीन तो विजिबल कंटेंट है जिसमें लिस्ट पिकर और ऑन ऑफ के बटन दिख रहे हैं, और हिडन कंटेंट है हमारा Bluetooth client, ठीक है, ओके। अब यहाँ देखिए ऊपर ही ऊपर जाएंगे और यहाँ पर चलो कलर चेंज करना चाहते हो तो कर लेते हैं। बटन का कलर जो है सेलेक्ट करके हमने ग्रीन कर दिया है। उसी तरह से ऑफ बटन का जो कलर है हम रेड कर देते हैं।
ओके, और जो कनेक्ट वाला बटन है, इस बटन का कलर अगर हमें चेंज करना है तो यहाँ से देखिए ये श्यान कलर ले लेते हैं, चलो। ओके, तो ये बटन के कलर चेंज हो गए। और ये कनेक्ट बटन दबाने पर जो लिस्ट खुलेगी उसका ब्लू कलर है वो पहले ही शुरू में सेलेक्ट कर लिया था हमने। चलिए, तो अब हम ये लगभग डेकोरेशन हो गया है ना, अभी इस पर ज़्यादा हम ध्यान नहीं देंगे। अब इन बटन्स की जो प्रोग्रामिंग है मेन, उसके ऊपर कंसंट्रेट करेंगे। तो उसके लिए ऊपर ही ऊपर जाएंगे और आप देखेंगे यहाँ पर आपको जो है ये दो बटन दिखा रहे हैं, डिज़ाइनर और ब्लॉक्स। तो हम ब्लॉक्स में जाएंगे, या ब्लॉक्स में हमें जो है कोड ब्लॉक्स के रूप में मिलेगा, उन ब्लॉक्स को अरेंज करेंगे और कोड आराम से पूरा बन जाएगा। देखिए जो कंपोनेंट्स थे हमारे, है ना, वो सारे कंपोनेंट्स यहाँ दिख रहे होंगे आपको। Vertical arrangement, list picker, button one, button two और ये Bluetooth क्लाइंट सभी दिख रहे हैं। तो सबसे पहले हम लिस्ट पिकर पे जाएंगे। लिस्ट पिकर में यहाँ जब जाएंगे ना तो देखिए जो ऑप्शन है, बहुत सारे ऑप्शन है नीचे से ऊपर तक। चलिए ऊपर चलते हैं। ऊपर आपको दिख रहा होगा कंट्रोल भी है, यहाँ पर देखिए टेक्स्ट भी है। ये सारे जो है लेफ्ट हैंड साइड में सारे आइटम्स हैं, इनसे रिलेटेड कोड हमें यहाँ मिलेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लिस्ट पिकर सेलेक्ट करेंगे। लिस्ट पिकर में जाने के बाद आप यहाँ पर लेंगे ये वाला option, when list picker dot, और यहाँ पर जो देखिए ऑप्शन ध्यान से देखिएगा, बिफोर पिकिंग है ना, बिफोर पिकिंग वाला ही ऑप्शन लेना है आपको, दूसरा नहीं लेना है। तो बिफोर पिकिंग वाला ऑप्शन ले लेंगे और यहाँ पे दूसरा ब्लॉक डालना है। दूसरा ब्लॉक जो डालना है वो क्या डालना है हमें, यहाँ पर देखिए ये जो ऑप्शन दिख रहा है कौन सा, लिस्ट पिकर डॉट एलिमेंट्स, ठीक है, लिस्ट पिकर एलिमेंट्स। ये देखिए तो ये भी लिस्ट पिकर एलिमेंट है, ठीक है, लेकिन ये नीचे वाला लेना है हमें सेट वाला, तो ये सेट वाला ऑप्शन लेंगे लिस्ट पिकर एलिमेंट्स, इसको यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। देखिए अभी क्रॉस आ रहा है, क्यों? क्योंकि इसके आगे का जब तक ब्लॉक ऐड नहीं करेंगे ये क्रॉस का सिंबल रहेगा। तो यहाँ पे आगे जो ब्लॉक सेट होगा वो मैं बताता हूँ। यहाँ पे लिस्ट पिकर के एलिमेंट्स में कौन सी लिस्ट आनी चाहिए, डेफिनेटली Bluetooth क्लाइंट की। तो चलिए Bluetooth क्लाइंट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको एड्रेसेस दिखाने हैं, ठीक है। जो लिस्ट आएगी ना लिस्ट पिकर में वो क्या होंगे, ब्लूटूथ के एड्रेसेस। तो यहाँ पर आप ऑप्शन देखिए, बहुत सारे ऑप्शन है, ऊपर से नीचे तक, नीचे से ऊपर तक, कई सारे ऑप्शन हैं। तो अभी मैं भी पढ़ रहा हूँ, आप भी पढ़िए ध्यान से, कहाँ है हमारा ऑप्शन जिसमें एड्रेसेस हो। ये वाला Bluetooth क्लाइंट और इसमें एड्रेसेस। तो लिस्ट पिकर जो है बिफोर पिकिंग, अगर हम उस पर टैप करते हैं तो यहाँ पर एड्रेसेस शो करना है। अब वापस लिस्ट पिकर लेंगे, सेम ऑप्शन है, बस आफ्टर पिकिंग वाला, ठीक है। तो ये है when list picker dot after picking do, और अब यहाँ पे वापस हमें क्या करना है, लिस्ट पिकर में ही जाएंगे और अब हमें जो लिस्ट चाहिए उसमें हमें क्या करना है, डेफिनेटली सेट से ही शुरू होगी, सेट लिस्ट पिकर वन और एलिमेंट, एलिमेंट को सेट कर देना, सिलेक्शन सॉरी। तो यहाँ पे देखिए लिस्ट पिकर डॉट सिलेक्शन, ठीक है, इसमें ये ऊपर वाला नहीं नीचे वाला लेना, ये वाला जिसमें सेट लिखा है। तो हमें क्या करना है कि जो भी लिस्ट पिकर में हमने सिलेक्शन किया है उसे सेट करना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल, देखिए सिंपल इंग्लिश के सेंटेंसेस है ये टूटे फूटे, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ पर क्या ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे देखिए अभी भी क्रॉस आ रहा है इस सेट वाले में, है ना। तो हमें Bluetooth client में ही जाना पड़ेगा डेफिनेटली। अब Bluetooth client में जाके जो हमने सिलेक्शन कर लिया है, ठीक है, उससे कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर ये वाला option call Bluetooth client connect, ठीक है, जो भी एड्रेस हमने सेलेक्ट कर लिया था उसको कनेक्ट कर देना है Bluetooth क्लाइंट को। तो ये दोनों आपको समझ में आ गए होंगे। इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब जो भी कोई Bluetooth की ऐप बनाएंगे ये दोनों सेंटेंसेस हमको डालने ही पड़ेंगे, तो इन दोनों का तो एक स्क्रीनशॉट हो जाए, ठीक है। चलिए अब इसके आगे हमें क्या करना है, अब हमें जो दो बटन्स है उन बटन्स की प्रोग्रामिंग होगी, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, मज़ा आएगा, ठीक है। तो अभी हम क्या करते हैं, अच्छा सुनिए, वहाँ पर एक और चीज़ ऐड करनी है ना, लिस्ट पिकर डॉट सिलेक्शन, ठीक है। कनेक्ट तो करना है पर किससे, लिस्ट पिकर के सिलेक्शन से, तो ये भी लेना है ना, ये लिस्ट पिकर में आएगा ऑप्शन, ओके। अब इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, ओके। तो इतना ही कंप्लीट हो गया है। और जो भी ऐप बनेगी अगर Bluetooth की, उसके अंदर ये लाइंस मस्ट है, ये तो होना ही होना है, ठीक है। अब इसके बाद बटन वन पे जाएंगे, तो बटन वन सेलेक्ट करते सबसे ऊपर ऑप्शन आएगा सिलेक्शन बटन वन, ठीक है। जब हम इस पर क्लिक करेंगे बटन वन पे तो डू, क्या डू करना है बताता हूँ। पहले ऐसा ही बटन टू के लिए भी ले लीजिए कि जब बटन टू पे क्लिक करेंगे तो क्या करना है, ठीक है। एम्प्टी फ्रेम्स ले लिए हमने। अब इसके अंदर हमें सेट करना है कि जब हम बटन वन पे क्लिक करेंगे तो कोई स्ट्रिंग, कोई वर्ड हमें सीरियल पे ट्रांसफ़र करना है। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, देखिए यहाँ पे कंट्रोल में जाएंगे और यहाँ पे इफ़ लेते हैं, ठीक है। इफ़ इफ़ में जाके बटन वन में जाएंगे, अगर इफ़ में जाके बटन वन पर जाके बटन वन को हमने इनेबल किया, मतलब दबाया, ठीक है, तो क्या करना है, ठीक है। अगर बटन को दबाया तो क्या करना है, तो कोई स्ट्रिंग पास करनी है। तो उसके लिए वापस Bluetooth क्लाइंट में जाएंगे और यहाँ पे वापस हम कॉल करेंगे। देखिए ध्यान से देखिएगा, ऑप्शन नीचे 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 कहाँ है, यहाँ पर टेक्स्ट वाला, ये नहीं ये, ठीक है, Bluetooth client dot send text, ये ऑप्शन लेंगे। अब कोई टेक्स्ट इसमें पास होना चाहिए, कौन सा टेक्स्ट मैं बताता हूँ। यहाँ ऊपर देखिए पिंक वाला टेक्स्ट दिख रहा है, यहाँ पे जाएंगे, इसमें ऊपर ही ऊपर ब्लैंक वाला है, ये ब्लैंक ले लेंगे।
और यहाँ पर कोई भी टेक्स्ट आप लिख देंगे, मैं तो लिख रहा हूँ केवल ए, ए फॉर एप्पल, ठीक है। तो ए जो है कैरेक्टर है, स्ट्रिंग नहीं है, तो कैरेक्टर जल्दी रीड हो जाता है स्ट्रिंग से, ठीक है। तो यहाँ पे ए लिखा, ओके। अब यहाँ पे जो बटन टू है, इस बटन टू में भी सेम प्रोग्रामिंग है। बटन टू कैसे लेके आए थे, अगर भूल गए हो तो एक बार फिर से रिवाइज करवा रहा हूँ। बटन टू सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे सबसे ऊपर ऑप्शन है बटन टू डॉट क्लिक, ये वाला फ्रेम लिया, when button two dot click do, क्या करना है, क्या करना है, क्या करना है। अगर बटन को अगर हमने इनेबल किया, फिर से गए इफ़ वाला, इफ़ देन, तो इफ़ बटन वन को, सॉरी टू को, बटन टू को अगर हमने इनेबल किया, इनेबल कहाँ मिलेगा, देखिए बटन टू को ही सेलेक्ट करके यहाँ पर ऑप्शन है, दो है, ये वाला ऑप्शन लेते हैं, ठीक है। इफ़ बटन टू इनेबल, अगर इसको इनेबल किया तो क्या करना है, डेफिनेटली Bluetooth क्लाइंट के थ्रू हमको सेंड टेक्स्ट करना है, तो Bluetooth क्लाइंट सेलेक्ट करेंगे, इसमें नीचे नीचे आएंगे, यहाँ पर ये वॉलेट वाला लास्ट, यहाँ पर जाके Bluetooth क्लाइंट से हमें टेक्स्ट सेंड करना है। कौन सा टेक्स्ट सेंड करना है, जब भी टेक्स्ट की बात आए तो ऊपर जो पिंक वाला टेक्स्ट लिखा है लेफ्ट साइड पेन में, यहाँ जाएंगे, इसमें ऊपर ही ऊपर जाएंगे, ये वाला ऑप्शन। और जब बटन टू को दबाएंगे तो दूसरा टेक्स्ट जाना चाहिए, तो मैं यहाँ पे बी लिख देता हूँ, कैपिटल बी। कैपिटल और स्मॉल का अपने आप में बहुत अंतर होता है ना, ओके। तो ये तो हमने यहाँ पर हमारी ऐप, जो ऐप बनाई है ब्लूटूथ, उसका कोडिंग कर दिया है, ठीक है। सबसे पहले लिस्ट पिकर का, लिस्ट पिकर में सेलेक्ट कर लेंगे तो उससे कनेक्ट हो जाएंगे। कनेक्ट करने के बाद क्या करना है, बटन वन दबाने पे ए भेजना है, बटन टू दबाने पर हमको बी भेजना है। बस इतनी ही सिंपल प्रोग्रामिंग थी, बहुत छोटी सी प्रोग्रामिंग है। इसका आप जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार, क्योंकि ये एकदम बेसिक है, बेस है ब्लूटूथ कोडिंग का, है ना, बटन का, बहुत सिंपल है और केवल आपकी एक ही स्क्रीन पर ये पूरा कोड आ गया है ना। इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद हम आगे चलते हैं, कैसे इसकी ऐप जो है हमारी एंड्रॉयड की ऐप बनेगी, है ना, एच सी जीरो फाइव के लिए। तो ये हम जो है वापस डिज़ाइनर में आए, ऊपर डिज़ाइनर में आप देख सकते हैं ये हमारी ऐप है। कुछ डेकोरेशन अगर इसको देना हो तो आप अच्छे से दे सकते हैं, कई सारी चीज़ें हैं इसके अंदर। आप डेफिनेटली हमारे बटन्स जो है इनके कॉर्नर दिख रहे हैं ना, इन कॉर्नर्स को राउंड भी कर सकते हैं, बटन को पूरा गोल भी कर सकते हैं, इलिप्स कर सकते हैं, ठीक है, कई सारी चीज़ें हैं। बटन का साइज़ कैसे चेंज करना तो मैंने बताया था आपको। फ़ॉन्ट साइज़ जो उस पर लिखा है ऑन ऑफ का, वो चेंज कर सकते हो। यहाँ से देखिए ऑन बड़ा हो गया, ऑफ भी सेलेक्ट करेंगे, डेफिनेटली ऑफ जो लिखा है इसका भी फ़ॉन्ट हम बड़ा कर देते हैं, ये बड़ा हो गया। बटन को राउंड कॉर्नर करना है, बटन को गोल करना है, बहुत ही ईजी है। यहाँ पर आपको देखिए शेप्स दिख रहा है, इसमें डिफ़ॉल्ट दिया हुआ है, आप यहाँ पे शेप चेंज कर सकते हैं, करके बताऊंगा अभी। और भी एक बार मैं उसको स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप देख लीजिए क्या क्या ऑप्शंस होते हैं। वैसे आप जब बनाने बैठेंगे ना तब इस वीडियो को पैरेलल चलाइएगा, आपको बहुत आसानी होगी ऑप्शंस ढूंढने में और काम करने में। हो सके तो एक कंप्यूटर में वीडियो चलाइए, दूसरे के अंदर आप इसको प्रो-, प्रोग्राम कीजिए, बनाइए अपनी ऐप, या अपने मोबाइल में इस वीडियो को चला लीजिए और उसको वहाँ कीजिए। हाँ, वीडियो को आप डाउनलोड करके ना देखेंगे, कई सारे ऑप्शन मिस होंगे। इसको ऑनलाइन यूट्यूब पे देखेंगे तभी आपको पूरा वीडियो मिलेगा।
ठीक है। चलिए तो यहाँ पे देखिए जो ऑप्शंस है ना, इनमें देखिए इसको मैंने ले लिया इलेप्स, तो ये देखिए गोल बन गया है पूरा, ठीक है। ये जो ऑफ वाला बटन है ये लिया हमने, इसको अगर राउंडेड किया तो इसके कॉर्नर्स राउंड हो जाएंगे, देखिए। तो इस तरह की सेटिंग्स हम कर सकते हैं। और ठीक है, लगभग काफ़ी डेकोरेशन हो गया। इसमें वॉलपेपर वगैरह भी सेट कर सकते हैं ना पूरी इमेज में पीछे, वो बाद में करना सिखाएंगे आपको, है ना। अभी सिंपली हमने एकदम बेसिक ऐप बना ली है, आई होप समझ में आ गया होगा। तो अब यहाँ पे काफ़ी देर हो गई है, फिनिश अप हो गया, इसको बिल्ड कर लेंगे बिल्ड ऑप्शन में जाके, तो ये ऐप जो है बिल्ड हो जाएगी। बिल्ड होने के बाद ये इसका एक बारकोड देगी जिसको आप स्कैन करके डेफिनेटली मोबाइल में इंस्टॉल कर सकते हैं, और अगर पीसी में इंस्टॉल करना हो तो डाउनलोड का बटन आएगा, ठीक है। अभी प्रोसेस चल रही है, it will take some time, easily हो जाएगा। ज़्यादा बड़ी ऐप नहीं बनेगी, चार या पाँच एम बी या दस एम बी मैक्सिमम, इससे ज़्यादा नहीं बनेगी, ठीक है। इसमें अगर हाँ अपन जितना इसमें एनिमेशन डालते, जितना इसमें फ़ोटोज़ डालते, अगर हम इसके अंदर लिंक डालते तो उसमें साइज़ बढ़ता जाता। चलिए देखिए जो बारकोड है ना, इसको आप स्कैन कर लीजिए अपने मोबाइल से, और जो लिंक आएगा उससे डाउनलोड हो जाएगी आपके मोबाइल में। और पीसी में डाउनलोड करना तो ये बटन दबाएंगे और आप देखेंगे यहाँ पे नीचे की ओर ये डाउनलोड स्टार्ट हो गया है। इसका नहीं हुआ, देखना शुरू हो गया है। इधर केवल सेवन एम बी की बनी है। चलिए अच्छी बात है, काफ़ी छोटी ऐप है। तो यहाँ पर हमारी ऐप पूरी हो गई है और अब इस ऐप को मोबाइल में कैसे इंस्टॉल करना है बताऊंगा, है ना। अभी यहाँ पे आप स्क्रीन कट करता हूँ शो, और अब हम चलते हैं हमारे हमारे प्यारे Arduino IDE पर, ठीक है। तो Arduino IDE हम ओपन करेंगे और उसमें अब इसका कोड बनाएंगे जो कि बहुत सिंपल रहेगा। चलिए पहले इसको एक बार मोबाइल में इंस्टॉल कर लेते हैं। मोबाइल में देखिए यहाँ पर आपको ये स्कैनर ऑप्शन मिल रहा है, स्कैनर खोलेंगे और ये जो ऐप का लिंक है इसको यहाँ पे स्कैन करेंगे, एक लिंक मिलेगा और इस पर टैप करेंगे, इसको ब्राउज़र में ओपन करेंगे, ठीक है। तो ब्राउज़र में ओपन करने के बाद आपको सीधा डायरेक्ट डाउनलोड मिलेगा ऐप का, ये देखिए डाउनलोड एनीवेयर, तो ये डाउनलोड हो जाएगा। और जैसे डाउनलोड कंप्लीट होगा आप ओपन करके इसको इंस्टॉल कर लीजिए, ये इंस्टॉल बटन दबाएंगे तो यहाँ पर ये इंस्टॉल हो जाएगा। अच्छा, आपने अभी इस ऐप को कोई ना वो आइकॉन भी नहीं दिया, इसलिए एकदम जो बेसिक आइकॉन होता है MIT app inventor का वो आइकॉन आया है। हम इसमें अपनी पसंद का आइकॉन भी दे सकते हैं, बैकग्राउंड में वॉलपेपर भी दे सकते हैं। और अगर इसकी डिज़ाइनिंग और डेकोरेशन पे वीडियोस चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, मैं और ज़्यादा डेकोर करके थोड़ा और उसमें ऑप्शंस डाल के आपको बताऊंगा इसी ऐप को। चलिए अभी ये ऐप डल गई है मोबाइल में, आपने देख लिया है। अब हम आते हैं अपने Arduino IDE में और यहाँ पर बेसिक कोड बनाएंगे हम एक एच सी जीरो फाइव के थ्रू डाटा रिसीव करने का, ठीक है।
तो यहाँ पे सबसे पहले एक इंटीजर टाइप लेंगे जिसमें एलईडी पिन लेते हैं, पिन नंबर थर्टीन को डिक्लेयर किया है, ठीक है। तो पिन नंबर थर्टीन को हमने क्या नाम दिया है, एलईडी पिन। तो अगर पिन नंबर थर्टीन को एलईडी पिन दे दिया है, अब वॉइड सेटअप में जाएंगे और पिन नंबर थर्टीन जो है एलईडी पिन, इसको आउटपुट पिन डिक्लेयर करेंगे। ये स्टेटमेंट है जिससे हम एलईडी पिन को आउटपुट पिन डिक्लेयर करते हैं। अब आउटपुट पिन डिक्लेयर तो किया, लेकिन इसको शुरू में इनिशियल इनिशियलाइज़ करना पड़ेगा कि इसको हाई रखना है या लो। तो हम शुरू में इसको लो रखेंगे ताकि इस पर लगी हुई एलईडी जैसे हम कनेक्ट करें तब हमें लो कंडीशन में मिले। ओके, तो इसको हमने लो सेट कर दिया है और अब हम सीरियल मॉनिटर बिगिन करेंगे। सीरियल मॉनिटर की वैसे ज़रूरत नहीं है, आप नहीं भी रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जस्ट हमारे फीडबैक के लिए हम टेस्ट कर सकें इसलिए हम रखते हैं। और सीरियल मॉनिटर पे प्रिंट लेंगे ब्लूटूथ एलईडी, ठीक है। तो ब्लूटूथ एलईडी यहाँ लिखा हुआ है और मतलब जैसे स्टार्ट होगा ना हमारा सीरियल मॉनिटर तब उस पर लिखा रहेगा ब्लूटूथ एलईडी, मतलब ये लिखा हुआ आ गया, मतलब कोड उसमें अपलोड हो चुका है और वर्क करने को तैयार है। हमारा सेटअप सेक्शन यहाँ कंप्लीट हो चुका है और अब हम वॉइड लूप में जाएंगे और यहाँ से लूप सेक्शन स्टार्ट करेंगे कर्ली ब्रैकेट के साथ। चलिए, तो यहाँ पे सबसे पहले हम इफ़ सीरियल डॉट अवेलेबल, अगर सीरियल अवेलेबल है, ठीक है, हमें पता है ना कि एच सी जीरो फाइव और आर्डिनो का जो कम्युनिकेशन होता है वो सीरियल कम्युनिकेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर कुछ भी अवेलेबल हुआ, मतलब ऐप से कुछ आया, एच सी जीरो फाइव में कुछ रिसीव किया, तो वो हमें जो है उसे रीड करना है और रीड करके इनपुट नाम का एक वेरिएबल लिया है जो कि कैरेक्टर टाइप का है और उसको सीरियल मॉनिटर पे वो प्रिंट करवाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसको रीड करेगा, इनपुट में डालेगा, इनपुट नाम के वेरिएबल में, और इनपुट नाम के वेरिएबल में डालने के बाद अब हम अगला कमांड लिखेंगे कि सीरियल मॉनिटर पे इसको प्रिंट कर दो, ठीक है। Serial dot print L N input, मतलब इनपुट में जो भी आया कैरेक्टर, ए आया या बी आया, उसे वो यहाँ पर प्रिंट कर देगा। सी डी ई एफ कुछ भी आएगा ये उसको वहाँ पे एज इट इज़ प्रिंट कर देगा। फिर अब हम कंपैरिजन करेंगे, if input double equals to A, A को सिंगल कोट में लिखेंगे क्योंकि ये कैरेक्टर है, ठीक है। तो अगर ए अल्फ़ाबेट आता है तो हम क्या करेंगे, हम एलईडी पिन को हाई कर देंगे, मतलब पिन नंबर थर्टीन हाई हो जाएगी। तो पिन नंबर थर्टीन पर चाहे आपने रिले लगाई हो चाहे आपने एलईडी लगाई हो, वो हाई में चली जाएगी, ठीक है, ऑन हो जाएगी। तो एलईडी यहाँ पर ऑन हो जाएगी। और अगर बी आता है तो क्या करना है, एलईडी पिन को लो करना है, सिंपल स्टेटमेंट, ठीक है। चलिए आप क्लोज कर देते हैं। कर्ली ब्रैकेट तीन क्लोज होंगे, आप देखेंगे ये लूप वाला है, ये वाला इफ़ अवेलेबल का था और ये वाला जो है इसका इफ़ एल्स का था, ठीक है। तो तीन कर्ली ब्रैकेट लगाएंगे यहाँ पे, इसको क्लोज करेंगे और ये कंप्लीट हो गया। इतना सही कोड है, बहुत सिंपल है, बहुत छोटा छोटा छोटा। स्क्रीनशॉट ले लो इसका, ठीक है। मैं कोड का डाउनलोड नहीं दूंगा, एक एक लाइन मैंने यहाँ समझाई है तो आपको याद होनी चाहिए, आप प्रैक्टिस करें टाइप करके, ठीक है। डाउनलोड नहीं दूंगा, शॉर्टकट नहीं दूंगा मैं, ठीक है। अगर किसी को सीधा चाहिए पका पकाया तो वो चैनल को अभी अनसब्सक्राइब कर दे। जिसको पूरा सीखना है बेसिक से, वही यहाँ पर जो है जिनाइन मेरे को सब्सक्राइबर्स चाहिए, ठीक।
चलिए दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, एक बार इस कोड को कंपाइल कर लेंगे, ठीक है। कंपाइल करने के लिए आपको पता ही है, हम यहाँ पर जो है जो राइट वाला बटन है ना वो दबाएंगे। अभी देखिए ये कंपाइल हो रहा है। कंपाइल का प्रोग्रेस बार आप राइट हैंड साइड पे देख सकते हैं, नीचे की ओर ग्रीन कलर का फिलर बार चल रहा है, ठीक है। तो जैसे ये कंपाइल हो जाएगा, बताएगा ये हमको कि कितना एमबी का हमारा ऐप बना है, ठीक है। तो बहुत बहुत छोटा है, केवल फाइव परसेंट ही इसने मेमोरी कंज्यूम किया है। अब देखिए इसको जो है हम हमारा आर्डिनो ऊनो हमारा प्यारा, इसको हम यूएसबी केबल से कनेक्ट करके अपने पीसी से कनेक्ट करेंगे। और पीसी से कनेक्ट करने के बाद, है ना, अभी हमने कंपाइल किया था, कोड अपलोड नहीं किया था। अभी पीसी से कनेक्ट करेंगे आर्डिनो को पहले बिना कनेक्शन के, है ना, अभी ब्लूटूथ कनेक्ट नहीं करना है। अब टूल्स में जाएंगे और यहाँ पर देखिए पोर्ट दिख रहा है, पोर्ट को सेलेक्ट करेंगे। ये पोर्ट तब आएगा जब हम आर्डिनो कनेक्ट करेंगे। अगर आर्डिनो कनेक्ट किए के बगैर भी पोर्ट आ रहा है, मतलब किसी और चीज़ का पोर्ट है, हमारे आर्डिनो का नहीं है, ठीक है। तो अब हमने कोड अपलोड बटन दबाया और आप देखेंगे कि डन डन कंपाइलिंग तो लिखा हुआ है। अपलोड का बटन दबाएंगे, ये दबाया और अब दबाते ही आप देखेंगे कि कोड अपलोड होगा, क्योंकि एक बार कंपाइल हो चुका है इसलिए ये जल्दी से अपलोड हो जाएगा, है ना। ये देखिए अपलोडिंग हुआ और डन अपलोडिंग, ठीक है। कोड हमारा डल चुका है। आप देखेंगे केवल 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 फाइव परसेंट इसने मेमोरी हमारी यूज़ की है, है ना, अपलोड होके। तो अब हम सीरियल मॉनिटर ओपन किया है और आप देखेंगे यहाँ पे ब्लूटूथ एलईडी लिखा हुआ है। ये जो हमारा टेक्स्ट था ये उसमें लिखा हुआ दिख रहा है ना आपको, तो ये दिख रहा है, मतलब हमारा कोड इजीली अपलोड हो गया है सक्सेसफुली हमारे आर्डिनो में, ठीक है। अब इसको हम डिसकनेक्ट करेंगे आर्डिनो को कंप्यूटर से और इसके ऊपर कनेक्शन करेंगे एच सी जीरो फाइव का, जो कि ब्लूटूथ मॉड्यूल है, और एलईडी जोड़ेंगे इस पर। बहुत ही ईजी है। ऐसा करने के बाद फिर हम इसको ऐप से चला के देखेंगे। देखिए ये हमारा आर्डिनो ऊनो लिया, ठीक है, और इसमें हमको एच सी जीरो फाइव ये है ब्लूटूथ मॉड्यूल, इसे कनेक्ट करना है। तो इसका एक हम अच्छा एक एलईडी भी इसमें जोड़ना रहेगा, ठीक है। तो देखिए बहुत ही सिंपल है, एक कनेक्टर लेंगे, चार पिन का कनेक्टर, केवल चार ही वायर काम आएंगे, इसमें छः पिन से, पर काम हमारे अभी चार ही आएंगे, जिसमें से एक वीसीसी है रेड वाला, ब्लैक वाला ग्राउंड, और फिर देखेंगे आप टी एक्स आर एक्स है ना। देखिए इसका जो टी एक्स है वो आर्डिनो के आर एक्स से जुड़ेगा, ठीक है, और इसका आर एक्स आर्डिनो के टी एक्स से, बहुत ही सिंपल है। तो चलिए यहाँ पर हमने कुछ कनेक्शन कर देना है। तो ये जो रेड वाला है ना, इसको थ्री पॉइंट थ्री पे कनेक्ट करना है। ब्लूटूथ के ऊपर लिखा रहता है, अगर थ्री पॉइंट थ्री लॉजिक है ना तो थ्री पॉइंट थ्री पे ही कनेक्ट करना है। इसको फाइव वोल्ट देकर आप, हो सकता है डैमेज हो जाए आपका चिप ये, ठीक है, इसलिए आप इसको थ्री पॉइंट थ्री पे ही जोड़ेंगे। और ग्राउंड को, ब्लैक कलर का जो ग्राउंड है उसे ग्राउंड पे जोड़ देंगे आप इजीली। अब देखिए टी एक्स आर एक्स, ध्यान रखिएगा टी एक्स लिखा है येलो पे, तो येलो कहाँ जुड़ेगा, आर एक्स से, ठीक है। आर्डिनो बोर्ड पे लिखा हुआ है आर एक्स, आपको दिखाई दे रहा होगा कहाँ लिखा है। तो इस तरह से हम जोड़ देंगे।
ब्लूटूथ का टी एक्स Arduino के आर एक्स पे, ठीक है। और ये हमारी एलईडी है, एलईडी की दो पिन से एक प्लस एक माइनस, तो प्लस वाले को पिन थर्टीन पे जोड़ देंगे और पिन थर्टीन के पास एक ग्राउंड की पिन दिख रही होगी उसको जोड़ देंगे उसके पास वाले पिन पे, ठीक है। मैंने एलईडी ऐसे डायरेक्टली जोड़ दी है, पर ये लेजी प्रैक्टिस रहती है, it's not safe. LED की लाइफ ज़्यादा नहीं रहेगी, जल्दी ख़राब हो जाएगी। आपको जो है इसके दोनों में से किसी भी एक पिन पर डेफिनेटली रेसिस्टर लगाना चाहिए हंड्रेड ओम का, ठीक है। नहीं भी लगाएंगे तो भी एलईडी चल जाएगी, लेकिन उसकी लाइफ उतनी लॉन्ग नहीं रहेगी क्योंकि उसकी लिमिट थ्री वोल्ट की होती है और हम यहाँ पे फाइव वोल्ट का लॉजिक देंगे, इसलिए एलईडी ख़राब हो जाएगी। तो आप जो है लेजी प्रैक्टिस ना करें, रेसिस्टर जोड़ें, अच्छा रहेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे हमने कनेक्शन कर दिया। अभी आपने देख लिया कि नेगेटिव को जो है हमने एक रेसिस्टर से जोड़ दिया एलईडी की। अब देखिए ये ब्लूटूथ ऑन हुआ पावर देते ही, ठीक है। इस तरह से ब्लिंक कर रहा है, मतलब ब्लूटूथ ऑन है। अब हम अपने मोबाइल फ़ोन में जाएंगे, कनेक्टिविटी में जाएंगे, कनेक्शंस दिख रहा है आपको, यहाँ पे जाके हम ब्लूटूथ में जाएंगे। ब्लूटूथ में यहाँ न्यू डिवाइस फाउंड होगा एच सी जीरो फाइव, आप इस पर टैप करेंगे, टैप करके इससे पेयर करेंगे। फर्स्ट टाइम पेयर कर रहे हैं तो पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड इसका रहेगा वन टू थ्री फोर, ठीक है, वन टू थ्री फोर, ये डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है। पासवर्ड चेंज भी किए जा सकते हैं, उसके लिए हमको जो है कमांड देने पड़ेंगे, स्पेशल कमांड, वो हम आपको किसी और आगे आने वाले वीडियो में बताएंगे, ठीक है। अभी हमने इसमें टैप कर लिया। अब जो ऐप है वो ओपन करेंगे। ऐप ओपन करने के बाद कनेक्ट में जाएंगे, ऊपर लिस्ट पिकर में, यहाँ पे एच सी जीरो फाइव सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे Bluetooth client हमने सेलेक्ट कर दिया, ठीक है। अब हम जब ये ग्रीन बटन दबाएंगे ऑन वाला, तो आप देखेंगे कि एलईडी ऑन हो जाती है, और जब हम ये ब्लैक बटन दबाएंगे, सॉरी रेड दबाएंगे ऑफ हो जाएगी, ग्रीन दबाएंगे ऑन, और ये रेड दबाए तो ऑफ, ठीक है। I hope clear हो गया। बहुत ही इजी ऐप थी। ऐप का डाउनलोड मैं आपको ज़रूर दे दूंगा लिंक में, तो ऐप आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, कोड आप बना लीजिए देख के, और ऐप भी अगर आप खुद बनाएंगे ना मुझे बहुत अच्छा लगेगा। दोस्तों अगर वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। आगे आने वाले वीडियोस में मैं बताऊंगा आपको ब्लूटूथ ऐप से मोटर्स को कैसे कंट्रोल करना है, मोटर्स में भी नेमा सेवनटीन को कैसे कंट्रोल करना है। नेमा सेवनटीन मतलब जानते हैं ना, सी एन सी मशीन्स, जी हाँ बिल्कुल उसी तरफ बढ़ रहे हैं हम, ठीक है। तो हम मोबाइल ऐप का यूज़ करके हम जो है कोई भी मोटर्स को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह का कोई भी मैकेनिज़्म बना सकते हैं, ऑटोमेटिक शटर बना सकते हैं, कर्टन्स बना सकते हैं, सी एन सी मशीन्स बना सकते हैं और मोबाइल फ़ोन से उनको कंट्रोल कर सकते हैं ब्लूटूथ ऐप के थ्रू। तो अगर आप देखना चाहते हैं और सीखना चाहते हैं ब्लूटूथ ऐप्स के बारे में तो कमेंट करके बताइए, कमेंट करेंगे मुझे बहुत बहुत अच्छा लगेगा। Thank you very much, have a good day, love you all. Comment करके आप बता सकते हैं मैं अगला वीडियो किस चीज़ के ऊपर बनाऊं। Thank you very much, love you all.